नमस्कार, आप देख रहे हैं JanbhawnaTimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। दिल्ली विधानसभा में बजट पेश करने को लेकर सोमवार से मची अफरा तफरी के बीच एक बड़ी खबर सामने आई है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने दिल्ली के बजट को विधानसभा में पेश करने की मंजूरी दे दी है। दिल्ली विधानसभा में kejriwal सरकार का बजट पेश करने पर केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सोमवार को रोक लगाई थी। उसके बाद से दिल्ली विधानसभा में बजट पेश न होने को लेकर bjp और आम आदमी पार्टी के बीच सियासी घमासान जारी है। आपको बता दें कि बजट न पेश होने की स्थिति में दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर यह आग्रह किया था कि दिल्ली का बजट पेश होने दें। बजट पेश न होने के मसले पर aap और bjp के बीच जारी आरोप प्रत्यारोप के लिए आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद नेता राघव चड्ढा ने ट्वीट कर कहा कि देश की आजादी के 75 साल के इतिहास में पहली बार हो रहा है कि केंद्र सरकार दिल्ली की जनता द्वारा चुनी सरकार का बजट रोक रही है। अगर बजट पास नहीं होगा तो अधिकारियों और कर्मचारियों को वेतन देने के लिए पैसे कहां से आएंगे। उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र दिल्ली की जनता से अपनी हार का बदला ले रही है। इससे पहले दिल्ली सरकार में वित्त मंत्री कैलाश गहलोत ने इस मसले पर कहा था कि 10 मार्च को जो बजट हमने गृह मंत्रालय को भेजा था उसकी क्वेरी मेल के जरिए 17 मार्च को शाम 5 बजे आई थी, लेकिन वित्त मंत्री को पता नहीं है कि ऐसा कुछ हुआ है। मुख्य सचिव को वित्त मंत्री के संज्ञान में इसे लाना चाहिए था। अगर ऐसा है तो चुनी हुई सरकार किस लिए है, वित्त मंत्री किस लिए है, सीएम किस लिए है? जब सारी चीजें लीगल तरीके से हैं तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है? उन्होंने कहा कि अगर बजट पेश नहीं होता है तो सबकी तनख्वाह रुक जाएगी। उन्होंने कहा कि मैंने जो तथ्य रखे हैं उनकी पूरी जांच होनी चाहिए। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए JanbhawnaTimes के साथ। नमस्कार।